एपिसोड टेन के शुरुआत में हम सोयुन को देखते हैं, जो बहुत ही ज़्यादा गुस्से में थी। वो सुन्यूल को ढूंढते हुए जंकयार्ड में जाती है, लेकिन वो उसे वहाँ पर नहीं मिलता, इसीलिए वो उसके घर जाती है। उसी टाइम पर हम देखते हैं वो डिटेक्टिव सुन्यूल के घर के अंदर ही था। किसी के आने की आवाज़ सुनकर वो अंदर वाले कमरे में छुप जाता है। अंदर आकर सोयुन को एक बुक मिलता है, जो एक्चुअली में उसी ने लिखा था। वो जैसे उस रैक को पुश करती है तो पता चलता है कि वहाँ पर एक सीक्रेट रूम था। वहाँ के स्क्रीन पर सोयुन के ट्रायल वाली वीडियो प्ले हो रही थी और वहाँ पर बहुत सारे पिक्चर्स लगे हुए थे। अब तक सोयुन के लाइफ में जो कुछ भी हुआ था और जितने भी लोगों से वो मिली थी, वहाँ पर सारे ही फ़ोटोज़ थे। वो जहाँ जहाँ भी जा रही थी, सुन्यूल उसे हर जगह फॉलो कर रहा था और स्क्रीन पर वही वीडियो प्ले हो रहा था जब सोयुन को जेल लेकर जा रहे थे। ये सब देखकर वो पैनिक होने लग जाती है। वहीं दूसरी तरफ़ हम सुहो को देखते हैं, जिसका किमजुन के साथ लाइव ब्रॉडकास्ट चालू होने वाला था। डिटेक्टिव उसको मैसेज करके बताता है कि हम जल्द ही अपना प्लान शुरू कर देंगे। फ्लैशबैक सीन में हम देखते हैं, सुहो हेग्यूम और उस डिटेक्टिव ने मिलकर पूरी प्लानिंग की थी कि वो किमजुन को सबके सामने कैसे एक्सपोज करेंगे। इंटरव्यू के शुरुआत में सुहो एकदम नॉर्मल क्वेश्चंस पूछता है, फिर वो उसे एक लास्ट क्वेश्चन पूछता है। वो कहता है, मुझे पता चला है कि तुम्हारे ऊपर एलिगेशंस लगे हैं कि तुम जुनसुंग वेलफेयर फाउंडेशन को इलीगल फंड ट्रांजेक्शन के लिए यूज़ कर रहे हो, क्या ये बात सच है? और इस बात को वेरीफाई करने के लिए मैंने आर्ट गैलरी के डायरेक्टर हेग्यूम को यहाँ पर बुलवाया है। ये सब देखकर किमजुन एकदम से भड़क जाता है, वो सबके सामने चिल्लाने लगता है। फिर बाद में हमें पता चलता है ये सारा कुछ सुहो इमेजिन कर रहा था, जबकि उसने लास्ट क्वेश्चन पूछा ही नहीं था, क्योंकि हेग्यूम वहाँ पर आई नहीं थी। वो डिटेक्टिव उसे कॉल करने की कोशिश करता है तो पता चलता है कि किमजुन के लोगों ने उसको पकड़ लिया था। अब सुहो के पास कोई और ऑप्शन नहीं था, इसीलिए वो उसे लास्ट क्वेश्चन ये पूछता है कि तुम्हें क्या लगता है कंट्री के लोगों को तुम्हें वोट क्यों देना चाहिए। किमजुन कहता है दुनिया में बहुत ही अजीब अजीब लोग हैं जो एक्सीडेंट करते हैं, लोगों का मर्डर करते हैं, ऐसी कंट्री में हम लोग कैसे रह सकते हैं। इसीलिए वो कंट्री वालों के लिए कुछ करना चाहता है ताकि यहाँ पर सारे लोग सेफ फील करें। किमजुन का ये इंटरव्यू देखकर पूरी दुनिया उसकी तारीफ कर रही थी। सबको लग रहा था कि वो बहुत ही अच्छा इंसान है। सुहो जो कुछ भी करना चाह रहा था उसका सारा प्लान फेल हो चुका था। फ्लैशबैक सीन में हम देखते हैं इंटरव्यू स्टार्ट होने से पहले किमजुन ने सुहो को वही फोटो दिया था। वो कहता है मैंने तुमसे कहा था ना कि ये फोटो मैंने तुम्हें नहीं भेजी है, मेरे साथ जो लड़का काम करता है उसी ने मुझे ये फोटो दिया। कौन जानता था कि मैं इस फोटो को ऐसे यूज करूंगा। दूसरी तरफ हम देखते हैं किमजुन के लोगों ने हेग्युम को पकड़ लिया था। वो उसे कहता है मैंने तुमसे कहा था कि तुम बैग्स पैक करके यहाँ से जल्दी बाहर निकलो, तो फिर तुम यहाँ पर क्या कर रही हो? तुम्हें क्या लगा मुझे पता नहीं चलेगा कि तुम क्या करने की कोशिश कर रही हो? हेग्युम उससे माफी मांगने लग जाती है तो किमजुन कहता है तुम्हें मरना होगा, तुम्हें क्या लगा मैं तुम्हें शांति से जीने दूंगा? तुमने मेरे खिलाफ जाने की कोशिश की है। हेग्युम बहुत डर गई थी। वो पूछती है कि हीजे कहाँ पर है। किमजुन कहता है जो भी मेरे रास्ते में आता है मैं उसको अपने रास्ते से हटा देता हूँ, चाहे वो उसका बेटा ही क्यों ना हो। साथ ही में वो कहता है अगर तुमने इसे ज्यादा कुछ करने की कोशिश की तो तुम्हारे साथ इससे भी बुरा होगा। फिर थोड़ी ही देर में वो लोग उसके बेटे को लेकर आते हैं। फिर वहाँ से वो एक रेस्टोरेंट में आता है।
जहाँ पर सुनियुल भी आया हुआ था। वो सुनियुल से कहता है, तुमने मेरी बहुत मदद की। साथ ही में वो अपने सेक्रेटरी की इंसल्ट करके उसे वहाँ से भगा देता है। रेस्टोरेंट के अंदर वही अटर्नी था और साथ ही में वहाँ पर वो जज भी था। अंदर आते ही वो लोग पूछते हैं, क्या ये जीवुंग का बेटा है? किमजुन सुनियुल को बताता है, इन लोगों ने तुम्हारे डैड की मदद की थी। फिर अगले सीन में सुनियुल उसी जगह पर आता है जहाँ पर उसने सोयुन को पहले बुलाया था। यहाँ से हमें फ्लैशबैक का सीन दिखाया जाता है जहाँ पर सुनियुल ने अपनी मॉम से प्रॉमिस किया था कि उसके डैड के साथ जिसने भी ऐसा किया है वो उस इंसान को जिंदा नहीं छोड़ेगा। उस टाइम पर उसकी मॉम ने उसे समझाया था, तुम्हें एक ऐसा इंसान नहीं बनना चाहिए, हमें ये सारा कुछ भूल जाना चाहिए, तुम उस औरत से नफरत मत करो। सुनियुल पूछता है, आप हमेशा ऐसे क्यों बोलते रहते हो कि मैं उस औरत से नफरत ना करूं, आप उसको क्यों प्रोटेक्ट करते रहते हो? तो उसकी मॉम कहती है, मैं दुखी हूँ कि मैंने तुम्हारे डैड को खो दिया, लेकिन मुझे उस औरत के लिए बहुत बुरा लगता है। अगर तुमने उससे नफरत किया तो ये तुम्हारे लिए बहुत मुश्किल होगा। मुझे प्रॉमिस करो कि तुम उससे कभी नफरत नहीं करोगे। प्रेजेंट में सुनियुल जैसे अपने घर की तरफ आ रहा होता है तभी सोयुन उसकी गाड़ी के सामने आ जाती है। फिर वो गाड़ी लेकर उसकी तरफ बढ़ने लग जाता है, लेकिन उसके पास पहुंचते ही वो गाड़ी रोक देता है। सोयुन उससे पूछती है, तुम मुझे कब से फॉलो कर रहे हो? मैं जानती हूँ कि तुम कौन हो। सुनियुल कहता है, अगर तुम जानती हो तो तुम्हें मेरे सामने बैक करना चाहिए। सोयुन कहती है, अगर मैं बैक करूँ तो फिर क्या तुम यहीं पर रुक जाओगे? फिर सुनियुल कहता है, क्या तुम्हें अपनी मॉम को ऐसी हालत में देखकर बुरा लग रहा है? सोयुन कहती है, अगर तुम मुझे मारना चाहते हो तो मार दो। सुनियुल कहता है, मैं तुम्हें इतनी आसानी से नहीं मारूंगा। सोयुन कहती है, तुम अपने ये स्टूपिड से रिवेंज के चक्कर में अपनी बीमार मॉम को वैसे ही छोड़ दोगे? ये सुनकर सुनियुल को बहुत गुस्सा आ जाता है। वो कहता है, तुम मेरी मॉम के बारे में ऐसी बातें कैसे कर सकती हो? सोयुन बताती है, जो तुम्हारी मॉम के साथ में हुआ वो कोई सिंपल एक्सीडेंट नहीं था, तुम्हें अपनी मॉम को प्रोटेक्ट करना होगा। फिर अगले सीन में डिटेक्टिव सुहो से कहता है, तुम्हें हेग्युम पर भरोसा करना ही नहीं चाहिए था, वो वहाँ पर आ ही नहीं। सुहो कहता है, ये सब हेग्युम ने जानबूझकर नहीं किया, बल्कि किमजुन ने उसे यहाँ पर आने ही नहीं दिया। डिटेक्टिव कहता है, फिर तुम्हें उसे खुद ही एक्सपोज कर देना चाहिए था, हमने इस मोमेंट के लिए कितनी सारी प्लानिंग की थी, लेकिन सब कुछ बर्बाद हो गया। तो सुहो उससे कहता है, मेरे पास एक और प्लान है। इस तरफ सुनियुल देखता है कि सोयुन ने उसके रूम को पूरी तरीके से बर्बाद कर दिया। अब सुनियुल इसी बात को बार बार सोच रहा था। उसे सोयुन ने कहा था कि जो तुम्हारी मॉम के साथ में हुआ वो कोई सिंपल एक्सीडेंट नहीं था। फिर अगले सीन में हम सुहो की मॉम को देखते हैं जो अपने कुछ दोस्तों के साथ बाहर आई हुई थी। एक लेडी बताती है कि मैंने अपने किसी फ्रेंड को बोलते हुए सुना था कि एक यूरी नाम की लड़की जो चोंगडा में स्टोर चलाती है वो सोयुन के सामने बैक कर रही थी। हमें ऐसा लगता है कि यूरी का आपके बेटे के साथ अफेयर चल रहा है। ये सुनकर सुहो की मॉम हंसने लग जाती है और कहती है कि यूरी और सोयुन बचपन से ही बहुत क्लोज हैं, वो दोनों बिल्कुल बहनों की तरह हैं।
उनके सामने तो वो कुछ नहीं दिखाती, लेकिन बाहर आते ही वो सुहो को कॉल करके मिलने बुलाती है। फिर वो सुहो से पूछती है, क्या तुम्हारा यूरी के साथ कोई अफेयर चल रहा था? सुहो कहता है, मुझे नहीं पता कि आपने ये बात कहाँ से सुनी, लेकिन आप सोयुन को कुछ भी मत बोलना, वो पहले से ही बहुत परेशान है। तो उसकी मॉम कहती है, अगर तुम सोयुन के साथ अपना रिलेशनशिप मेंटेन नहीं कर सकते हो तो फिर तुम उसे डिवोर्स दे दो, लेकिन डिवोर्स का रीजन अफेयर नहीं होना चाहिए। तुम इतने दूर तक आए हो, तुम अपना करियर ऐसे बर्बाद नहीं कर सकते। तुमने कहा था कि तुम सोयुन के बिना नहीं रह सकते हो, तुम उससे प्यार करते हो, फिर तुमने ये सब क्यों किया? दूसरी तरफ़ सोयुन की मॉम को होश आ गया था। वो उठते ही कहती है कि उनको रेस्टोरेंट जाना है क्योंकि आज वहाँ पर बहुत काम है। सोयुन कहती है डॉक्टर ने आपको रेस्ट करने के लिए बोला है। उसकी मॉम उससे कहती है मुझे लगता है तुम मेरी वजह से सफ़र कर रही हो। ये सुनते ही सोयुन रोने लग जाती है और कहती है आपको पता है आप मेरे लिए कितने ज़्यादा इम्पोर्टेंट हो, मुझे आपके अलावा और कुछ भी नहीं चाहिए। जब तक आप मेरे साथ हो मैं सारी मुसीबतों का सामना कर लूँगी। बाहर से यूरी उनकी सारी बातें सुन रही थी। सोयुन उससे पूछती है तुम अंदर क्यों नहीं आई? यूरी कहती है शायद मेरी वजह से ही मॉम की ये हालत हुई है। फ्लैशबैक सीन में हम देखते हैं जब सोयुन की मॉम अपने रेस्टोरेंट में थी उस टाइम पर यूरी वहाँ पर आई थी। सोयुन की मॉम उसका चेहरा देखकर समझ जाती है कि जरूर कुछ हुआ है। वो उससे कहती है अगर कुछ हुआ है तो तुम मुझे बता सकती हो। वो कहती है उस दिन तुम्हारी मॉम क्या बोल रही थी, उस दिन उसने तुम्हें एक फोटो भी दिया था, वो फोटो किसका था? फोटो वाली बात सुनकर यूरी एकदम से कांपने लग जाती है। उसको ऐसी हालत में देखकर सोयुन की मॉम समझ गई थी कि वो जिस फोटो की बात कर रही है वो वही फोटो है। वो कहती है वो औरत तुम ही हो। ये सुनते ही यूरी उनके पैरों में गिरकर उनसे माफी मांगने लग जाती है। सोयुन की मॉम पूछती है क्या ये बात सोयुन को पता है? तो यूरी हाँ बोलती है। तो सोयुन की मॉम कहती है कुछ टाइम के लिए तुम सोयुन के सामने मत जाना और तुम यहाँ पर भी मत आना, मुझे तुम्हारा चेहरा देखने का भी मन नहीं कर रहा। उसके बाद यूरी तो वहाँ से चली गई थी। फिर थोड़ी ही देर में सुनियुल वही एनवलप लेकर वहाँ पर आता है। वो देखता है कि सोयुन की मॉम रो रही थी। उसी मोमेंट पर वो एकदम से बेहोश हो जाती है। ये सब देखकर सुनियुल भी बहुत डर गया था। फिर वो तुरंत उन्हें हॉस्पिटल पहुंचाता है। वो सोयुन की मॉम को अपने पीठ पर लेकर आया था। फिर थोड़ी ही देर में सोयुन उनको कॉल करती है। उस टाइम पर सुनियुल वहीं पर था, इसी वजह से उसने फोन उठाया था। सुनियुल को कहीं ना कहीं बहुत बुरा लग रहा था क्योंकि सोयुन की मॉम उसे बहुत अच्छा ट्रीट करती थी, जैसे कि वो उनका खुद का बेटा हो। वो उसे फ्री में खाना भी देती थी। एक बार जब बारिश हो रही थी उन्होंने तब उसे अपना छाता भी दिया था। फिर अगले सीन में हम सोयुन को देखते हैं। उसे याद आता है जब वो हॉस्पिटल में थी तब उसने नर्स से पूछा था कि मेरी मॉम को यहाँ पर लेकर कौन आया था। तो नर्स बताती है कि एक लड़का उनको अपने पीठ पर भागते हुए लेकर आया था।
उसका नाम सुनील था। सोयुन को समझ में नहीं आता कि आखिर सुनील ने उसकी मॉम की हेल्प क्यों की, जबकि वो तो उसे बर्बाद करना चाहता था और ये मौका उसके लिए बहुत ही अच्छा था। फिर आखिर उसने ऐसा क्यों किया? फिर अगले सीन में सुनील के पास सुजिन का कॉल आता है। वो बताती है कि तुम्हारी मॉम को होश आ गया है। ये सुनते ही वो एकदम से भागने लग जाता है। सुजिन ने उससे कहा था कि तुम्हारी मॉम के पास ज्यादा टाइम नहीं है, इसीलिए जल्दी यहाँ पर पहुँचो। वो बहुत ही तेजी से हॉस्पिटल पहुँचता है। वहाँ का सारा लिफ्ट ऑक्यूपाइड था, इसीलिए वो सीढ़ियों पर ही भागने लग जाता है, जबकि वो बिल्डिंग बहुत ही ज्यादा बड़ा था और सुनील एक हार्ट पेशेंट था, उसे ऐसे भागना अलाउड नहीं था। वो जितनी जल्दी हो सके वहाँ पर पहुँचने की कोशिश करता है, लेकिन उसके पहुँचने के पहले उसकी मॉम की डेथ हो जाती है। वो रोते हुए अपनी मॉम से कहता है, मुझे पता है मुझे यहाँ पर आने में देरी हो गई, प्लीज आप मुझे माफ कर देना। फिर सुनील का फ्रेंड जब उसकी मॉम का सारा सामान पैक कर रहा था तो उसे वहाँ पर एक फोन मिलता है। वो फोन सुजिन सुनील को लाकर देती है, कहती है शायद ये तुम्हारी मॉम का है। दूसरी तरफ तेओ सोयुन को बताता है कि सुनील की मॉम की डेथ हो चुकी है, इसीलिए वो भी उसके मॉम के फ्यूनरल में जाती है। सोयुन को देखकर सुनील बहुत गुस्से में आ गया था। वो पूछता है कि तुम यहाँ पर क्यों आई हो? सोयुन कहती है अभी तुम किसी और चीज के बारे में मत सोचो, बस अपनी मॉम के बारे में सोचो। सुनील कहता है तुम यहाँ पर इसीलिए आई हो ना ताकि तुम मुझे ऐसी हालत में देख सको, लेकिन सोयुन कोई जवाब नहीं देती। तो सुनील गुस्से से उसका हाथ पकड़ लेता है और इसी सीन के साथ एपिसोड टेन यहीं पर खत्म हो जाता है। अगर आप लोगों को मेरी एक्सप्लेनेशन पसंद आई हो तो आप लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you for watching.